देखिए, काराकाट से पवन सिंह के हार के बाद पूरे भोजपुरी इंडस्ट्री में इस बात की चर्चा जोर शोर से होने लगी है कि भोजपुरी इंडस्ट्री के कलाकारों का ये इतिहास रहा है कि वो पहली बार में कभी चुनाव जीते ही नहीं हैं। ऐसे में इस रिकॉर्ड को पवन सिंह तोड़ते भी कैसे? हम आपको बता दें कि निरहुआ हो या फिर मनोज तिवारी हो या फिर रवि किशन हो, सबके राजनीतिक करियर का इतिहास उठाकर अगर देखा जाए तो ये बात बिल्कुल सही है कि कोई भी भोजपुरी कलाकार जब पहली बार किसी भी पार्टी, किसी भी क्षेत्र से चुनाव लड़ा है तो पहली बार में उसको हार का सामना करना पड़ा है। उसके बाद जब वो दूसरी बार राजनीति में अपनी किस्मत आजमाया है तब जाकर उसको जीत हासिल हुई है। और सेम यही बात पवन सिंह के लिए कहा जा रहा है कि अगर पवन सिंह के साथ ऐसा हुआ है, पहली बार जब वो राजनीति में अपनी किस्मत आजमा रहे हैं और ऐसे में जब उनको मुंह की खानी पड़ी है और हार हाथ लगी है, ऐसे में बहुत ज्यादा आश्चर्य वाली कोई बात नहीं है, क्योंकि ये तो भोजपुरी का रिकॉर्ड रहा है और इस रिकॉर्ड को पावर स्टार तोड़ते भी कैसे। सबसे पहले हम बात करेंगे मनोज तिवारी की। आपको बता दें कि 2009 में मनोज तिवारी की राजनीतिक करियर की शुरुआत हुई थी। आपको बता दें कि सपा पार्टी से उन्होंने उत्तर प्रदेश के गोरखपुर क्षेत्र से समाजवादी पार्टी के टिकट पर लोकसभा का चुनाव लड़ा था। हम आपको बता दें कि उनके ऑपोजिशन में Yogi adityanath थे और आपको बता दें कि Yogi adityanath से मनोज तिवारी हार गए थे। बताते चले कि साल 2013 में भाजपा के साथ अपना राजनीतिक करियर दोबारा से शुरू किए थे मनोज तिवारी। एक गायक और एक अभिनेता के रूप में उनकी लोकप्रियता ने उन्हें पार्टी में तेजी से ऊपर चढ़ने में मदद की थी। 2014 की जब बारी आई थी उस वक्त वो उत्तर पूर्वी दिल्ली के निर्वाचन क्षेत्र के लिए सांसद के रूप में चुने गए थे। उन्होंने आनंद कुमार को एक लाख चौवालीस हजार चौरासी वोटों के अंतर से हराया था। उसके बाद आपको बता दें कि साल 2019 में मनोज तिवारी दोबारा लड़ते हैं और वो जीत जाते हैं। इसके बाद इस बार भी पार्टी ने उन पर भरोसा जताया था और उनको टिकट दी थी और इस बार भी वो जीत जाते हैं। अब हम बात करने वाले हैं दिनेश लाल यादव उर्फ निरहुआ की। आपको बता दें कि निरहुआ साल 2019 में अपनी पॉलिटिकल करियर की शुरुआत करते हैं। भाजपा के टिकट पर वो चुनाव लड़ते हैं। किसके खिलाफ चुनाव लड़ते हैं? तो सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव के खिलाफ वो साल 2019 में चुनाव लड़ते हैं। आपको बता दें कि सपा और बसपा गठबंधन होने के कारण दिनेश लाल यादव उर्फ निरहुआ को इस चुनाव में हार का सामना करना पड़ा था। लेकिन साल 2022 में अखिलेश के लोकसभा सीट से इस्तीफा देने के बाद उपचुनाव हुआ था और उपचुनाव में निरहुआ ने सपा के धर्मेंद्र यादव को हराया था।
जीत हासिल करने के बाद वो जिले के फिल्म की शूटिंग करने के साथ साथ लोगों के बीच कार्यक्रमों में भी शामिल होते रहे थे। और आपको बता दें कि निरहुआ इस बार भी चुनाव लड़ते हैं। आजमगढ़ की जनता और बीजेपी उन पर दोबारा विश्वास जताती है, वो फिर से चुनाव लड़ते हैं और इस बार वो हार गए हैं। इस बार आजमगढ़ से विजयी हुए हैं धर्मेंद्र यादव। अब हम बात करने वाले हैं रवि किशन की। तो आपको बता दें कि साल 2013 में रवि किशन, जो भोजपुरी के मेगा स्टार कहे जाते हैं, वो कांग्रेस में शामिल होते हैं। इसके बाद 2014 में उन्होंने कांग्रेस के टिकट पर जौनपुर सीट से चुनाव लड़ा था, लेकिन मोदी लहर में उन्हें इस चुनाव में हार का सामना करना पड़ा था। इस सीट से बीजेपी के केपी सिंह ने उन्हें बुरी तरह से हराया था। इस चुनाव में रवि किशन को सिर्फ चालीस हजार वोट मिले थे। पहले चुनाव के बाद वो राजनीति में आए और 2017 में वो बीजेपी में शामिल हो गए। उसके बाद वो बीजेपी से जब चुनाव लड़े तब उनको जीत हासिल हुई। इसके अलावा आपको बता दें कि इस बार भी रवि किशन गोरखपुर से लड़े और उनको भारी मतों से विजयी बनाया गया। इस बार भी वो जीते हैं। और आपको बता दें कि निरहुआ इस बार हार गए हैं, वहीं Pawan singh को भी हार हाथ लगी है। ऐसे में ये कहना कहीं से भी गलत साबित नहीं होगा कि भोजपुरी कलाकारों को ये श्राप कह सकते हैं कि मिला हुआ है कि वो जब भी पहली बार में, चाहे निर्दलीय चुनाव लड़े या किसी भी पार्टी से चुनाव लड़े, पहली बार में वो हारते ही हैं। लेकिन आपको बता दें कि जिस तरीके से Pawan singh को समर्थन मिल रहा था, लोगों का आशीर्वाद, प्यार दुलार मिल रहा था, जो माहौल Pawan singh का दिख रहा था वो देखकर लोगों ने कहना शुरू कर दिया था कि Pawan singh इस रिकॉर्ड को तोड़ देंगे, Pawan singh भोजपुरी के वो कलाकार साबित होंगे जो बिना हारे पहली बार में वोट जीत कर दिखा देंगे। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। कल परिणाम आता है और कल जो परिणाम आता है वो चौंका देने वाला तो होता है। किसी ने अनुमान भी नहीं लगाया होगा। एकदम से अनप्रिडिक्टेबल रिजल्ट था कल का, जब लोगों को पता चला कि Pawan singh काराकाट से हार गए हैं। पहले नंबर पर यानी जीत मिली है राजाराम सिंह को और दूसरे नंबर पर Pawan singh और तीसरे नंबर पर उपेंद्र कुशवाहा थे। बाकी आपको इस पर क्या कहना है, आपकी क्या राय है, आप अपनी राय बताइएगा। वीडियो को समाप्त करते हैं। मेरा नाम डॉली पांडे है और आप देख रहे थे Sach Talks.